किश्मीर सेंग गुर्द्वारा माहितान हेडगरंथी आपके स्वाल नालज बहुत अच्छा है मेरा एक आपके धर्म के बारे में परमंती है कि आपका धर्म हमारा धर्म शब्द का पजारी है आप कुरान को हम गुरु गुरान साथ को शब्द को मानते हैं और आपके ही तर्मे कुछ एक मूर्ति पूजा का भी जो ब्रदान है नहीं है प्रंक्तु कुछ एक आपमी ये मूर्ति नहीं बढ़ाई कि उसकी कबर्दे रूप में जो है मजार के रूप में उसको मानता दे दी आप मूर्ति खड़ी पूज लो और पड़ी पूज लो तो एक बात ही है क्या ये जो है तर्म के उल्ट नहीं इस बारे आप रूशनी पाईए भाई साब ने अच्छा सवाल पूचा अगर सवाल को दोरा आगा अगर सवाल को समझने में कुछ गल्सी होएंगी तब सिदा कर लेना भाई साब ने पूचा कि बुद पर सी गल्ट है उनके मजब में भी गल्ट है हमारे मजब में भी गल्ट है आप बुद को उल्टा पूजए चिदा पूजओ तो मजभ को पूज़ना सही है कहने वो आपका सवाल था मज़ार पे जाना सही है के गरत है भाई साथ में बहुत अच्छा सवाल पूछा इसलिए मैं कहता हूँ कि इस्लाम को जानने के लिए मुसल्मान को मत देखो कुरान और हदीश पो देखो कुरान में कहीं भी नहीं लिखावाए कि मजार बनाओ यहां तक कि अल्ला के रसूल मुम्मस ने कहा कोई भी कबर पक्की नहीं होना चाहिए सराधियर बुखारी की अगर कोई कबर पक्की है तो उससे जमीन के लेवल पे लेके आना चाहिए मजर मजार को पूझना घलत है हराम है मैं जानता हूं कि कई कई मुसल्मान अन्जाने में इल्म की कमजोरी के वज़े से वो मजर मजार पे जाते है और मेरा ये कहना है कि भोच सा कल्चर जो है कल्चर हमारे जिन्दगी में आ जाता है और हमारे बाप दादा पहले कई न कई हिंदू तो होंगे तो हमारे बाप दादा जाओं ते थे मंदर तो उभी जा रहे ही इन्व इन-वें मजार में आस्ते आस्ते तबिदिल आ रहे तो मेरी दर्खास थे कि अगर आप इस नाम इन भाईयों से जो मजार जाते हैं मुसलमन भाईयों मजार पे जाना बिलकुल घलत है मुमस ﷺ मैं कहा कि आप कबर पे जाओ अगर आप कबर पे जाएंगे तो आपको ये एहसास होगा कि आप कभी न कभी मरने वाले हैं तो अल्ला पे और यकिन करेंगे आखरत पे यकिन होगा तो कबर पे जाके उनके लिए दुआ करना सही है जो आद्मी मर चुका है उनके लिए दुआ करो उनको दुआ नहीं कर सकते तो प्रेड़ नथ प्रेज़ दुआक trzy ङूए मतलब उनके लिए दुआ कर सकते उनको दुआ नहीं कर सकते आप समझ रहे वो बिचारा शफ मर गय अच्छा शफ था उसके लिए दुआ कर सकते, अल्ला उसे जुनते फिर्दोस दे, उन्हें नियामत दे, उन्हें माफ करे, वह तक्तिक है, लेकिन जाके ये बोले, कि मेरे एग्जामनेशन में में नमबर कम है, तो बाबा, नमबर अच्छे कर लो, ये बिलकुल हराम है, शिफा, कुरान मजीद आखरत में उनको इज़ात देंगे, वह अखरत में, आज की तारिक में हम मंबर स्लला उसल्लम से भी नहीं मानते हैं, बाकी लोग को तो छोड़ो संत और बाकी बाबालों को छोड़ो, मंबर स्लल्ला उसल्लम को भी मानना, हमारे लिए हराम है, जो शक्स मर चुका है, हम उन से प्यार करते लेकिन उनकी पूजा नहीं करते उनकी अबादत ने रिबादत सिर्फ अल्ला की है